जादूई पेपर कितनी जादा बारिश हो रही है लगता है आज ये बारिश नहीं रुखेगी और ना आज होगी हमारी एक्सरसाइस और ना कोई खेल बस भोर होंगे हम सारे आज आइडिया कैसा आइडिया? मत्रू ये हम सबको पता है कि ये एक अकबार है लेकिन हम इसे क्या ही कर सकते हैं दोस्तों ये अकबार नहीं है ये है एक जादूई पेपर जादूई पेपर? और इससे क्या जादू होगा? इसमें हम क्या खेल खेलेंगे? क्या इससे हमारी कोई exercise भी होगी इससे हम करेंगे उंग्लियों की exercise उंग्लियों की exercise वो कैसे आओ बताओ कैसे अब पेपर को ऐसे मोड़ो और फिर ऐसे अब पहले हम बनाएंगे इसकी टांगे और फिर मूब अरे हाँ मट्रू इससे तो सच में उंग्लियों की exercise हो रही है अरे वाँ मट्रू मैंने कभी नहीं सोचा था कि ऐसे पेपर मोड मोड कर अलग-अलग चीज़े बनाने से हमारी उंग्लियों की exercise हो सकती है और ये बन गया मैंड़क तो हो जाए मैंड़क रेस मट्रू तुम्हारा मैंड़क थोड़ा आगे नहीं है हम सबके मैंड़क एक लेंग में होने चाहिए अच्छा ठीक है ये ये मैं जीत गया इस बात से तो मेरे दिम्माग की भी exercise हो गई है और अब मैं सोच रही हूँ कि इस जादूई पेपर से हम और क्या क्या बना सकती है अरे हाँ स्माइली अब तो मेरे दिमाग भी दोड़ रहा है दोस्तो दिमाग दोड़ाओ और उंगलियों चलाओ और कुर जादूई बनाओ मैं तो इससे कुछ भी बना सकता हूँ मतलब कुछ भी पुदकता हुआ खरगोश या श्वाई श्वाई उड़ता हुआ हवाई जहाज भी हाँ या सुन्दर पूल या कागर से बनी कर सुन्दर माला वाउ चलो दोस्तो बनाएं आज कुछ मज़ेदार क्या बना रही हो तुम मत्रू? मैं पेपर से चूड़ी बना रही हूँ और माला भी ये तुम कैसे बना रही हो? मैं इस तरह पेपर की छोटी छोटी गोलिया बना कर एक धागे में डालूँगी तो ये एक चूड़ी और माला बन जाएगी अरे वाँ मत्रू ये अच्छा आइडिया है और तुम क्या बना रही हो स्माइली? तुम ये पेपर से क्या कर रही हो? मैंने उस दिन पार्क में एक सुन्दर सा सूरज मुकी का फूल देखा था तो मैं पेपर की छोटे-छोटे बॉल बना कर वो ही बना रही हूँ अरे वाँ स्माइली पेपर से ऐसा भी कुछ बन सकता है मैंने कभी सोच आई नहीं था और तुम क्या बना रही हो गफ्पी? बना नहीं रहा बन गया ये देखो वाँ कप्पी कितना सुन्दर लग रहा ये घुमते हुए है न मज़ेदार अरे वाँ बच्चो मैं देख सकती हूँ कि आज तुमने कागर से बहुत मज़ेदार चीज़े बनाई है जी आंटी और इससे हमारे दिमाग और खास कर उंगलियों की एक्सेसाइज भी हो रही है बहुत खूब बच्चो और देखो बाहर बारिश भी रोग गई तो दोस्तो चलो ये मज़ेदार चीज़े अपने बाकी के दोस्तों को भी दिखाने चलते है हाँ हाँ चलो चले दोस्तों हमने तो अपने जादे दिखा दिया क्या आप अपने उंगलियों की एक्सेसाइज करते हुए कोई बहतरीन चीज बना कर अपना जादू दिखाओगे लो एक जादरी पेपर और होर जाओ शुरू अपने दोस्तों और बड़ों के साथ बनाओ मज़ेदार चीज़े और करो मज़ा बाइ बाइ दोस्तों अगले वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे